दोस्तों, आपको याद होगा कि हाल ही में हमने एक वीडियो बनाकर आपको बताया था कि भारत से एक मालवाहक जहाज़ इजराइल जा रहा था। इस जहाज़ में विस्फोटक था जो इजराइल भेजा जा रहा था, लेकिन अपने डेस्टिनेशन पर पहुँचने से पहले ये जहाज़ स्पेन पहुँचा, लेकिन स्पेन ने अपने पोर्ट पर इसे रुकने की इजाज़त नहीं दी। बताया गया था कि भारत ने करीब 27 टन विस्फोटक इजराइल को भेजा। स्पेन ने इसे न रोकने के पीछे कारण दिया कि वह मिडिल ईस्ट में शांति के लिए जहाज़ को रोक रहा है। लेकिन अब इस पूरे मामले पर एक नई रिपोर्ट सामने आ गई है। दरअसल जो जहाज़ स्पेन ने रोका था, अब उसे चेक गणराज्य ने अपना जहाज़ करार दिया है। चेक गणराज्य ने कहा है कि ये जहाज़ भारत से उसके देश में आ रहा था। इसको लेकर चेक गणराज्य की तरफ़ से दस्तावेज़ भी सबमिट करवाए गए हैं, जिसमें ये सभी दावे किए गए हैं। चेक गणराज्य के दावे के मुताबिक ये जहाज़ मुनेशन India लिमिटेड ने उनके देश में भेजा है। चेक गणराज्य ने जो दस्तावेज़ दिए हैं, उसमें कहा गया है कि ये सैन्य उपकरण जो भारत से आए हैं, वह सभी रक्षा उद्देश्यों को देखते हुए भारत से भेजे गए हैं। चेक गणराज्य की तरफ़ से जमा किए गए डॉक्यूमेंट में कहा गया है कि भारत और उसके बीच डिफेंस उद्देश्यों के लिए ये सामान आया है। इस जहाज़ में अस्सी हज़ार यूनिट 120 एम एम एच ई मोटार के हैं। इसके अलावा 5000 यूनिट 125 एम एम एच ई राउंड के हैं। साथ ही चेक रिपब्लिक ने जहाज़ के रास्ते के बारे में भी जानकारी दी है। कहा गया है कि प्लान के मुताबिक जहाज़ को भारत से पहले स्लोवेनिया तक आना था। रोड ट्रांसपोर्ट के ज़रिए स्लोवेनिया से चेक रिपब्लिक तक पहुँचना था। वहीं स्लोवेनिया से चेक रिपब्लिक तक रोड ट्रांसपोर्ट के लिए सभी ज़रूरी फॉर्मेलिटीज भी पूरी कर ली गई थी और ये सभी वेरीफाइड था। इसके भी दस्तावेज़ चेक रिपब्लिक ने स्पेन को दिए हैं। बता दें कि चार दिन पहले 27 टन विस्फोटक ले जा रहे भारतीय जहाज़ को स्पेन में रुकने की इजाज़त नहीं मिली। डेनमार्क का झंडा लगा ये जहाज़ चेन्नई से इजराइल के हाइफा पोर्ट जा रहा था। स्पेन के विदेश मंत्री ने कहा कि हथियारों की खेप ले जा रहा एक जहाज़ स्पेन के पोर्ट पर ठहरना चाहता है, जिसे ठहरने की अनुमति हमने नहीं दी है। उस दौरान स्पेन के विदेश मंत्री ने कहा था कि मिडिल ईस्ट के देशों को हथियारों की ज़रूरत नहीं है, वहाँ शांति की ज़रूरत है। इसी कारण से जहाज़ को रुकने की इजाज़त नहीं दी गई है। भारत की तरफ़ से इस पूरे मामले पर कोई भी स्पष्ट जवाब अभी तक सामने नहीं आया है। लेकिन अब ये देखने वाली बात होगी कि आखिर चेक गणराज्य के आ जाने के बाद भारत का क्या रुख होता है। इसके अलावा ये भी एक सवाल खड़ा हो गया है कि इंटरनेशनल आर्म ट्रेड में इतनी कॉम्प्लेक्सिटी क्यों है। साथ ही अब ये पूरा मामला कैसे सुलझता है, ये भी एक सवाल है। और भारत के चेन्नई से चला जहाज़ इजराइल के पोर्ट तक कैसे पहुँचता है, साथ ही अब ये पूरा मामला कैसे सुलझता है, ये भी एक बड़ा सवाल है। और ये भी देखने वाली बात है कि क्या ये हथियार भारत ने चेक गणराज्य को ही भेजा है या फिर सच में भारत ने इस जहाज़ को इजराइल के लिए ही भेजा था, ये तो आने वाले समय में ही पता लगेगा। जैसे इस पर कोई अपडेट आती है हम वीडियो लेकर हाजिर हो जाएँगे। फ़िलहाल बढ़ते हमारी दूसरी खबर की तरफ़, जो कि भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड यानी कि बीईएल से जुड़ी हुई है। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बीईएल भारत की एक प्रमुख डिफेंस इलेक्ट्रॉनिक कंपनी है। बीईएल इस वक्त रोमानिया के बुखारेस्ट में हो रहे Black Sea Defence and Aerospace की एग्जीबिशन में अपनी क्षमताओं का प्रदर्शन कर रही है। भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड का इस एग्जीबिशन में शामिल होने का सबसे बड़ा कारण है कि दुनिया के देशों को अपनी क्षमताओं को दिखाया जाए और दुनिया भर के छोटे बड़े ग्राहकों को अपने भारतीय हथियारों के लिए आकर्षित किया जाए। साथ ही ये भारत के मेक इन India को भी बढ़ावा दे रहा है। इसी तरह के एग्जीबिशन से दुनिया भर के देशों से आए प्रतिनिधि अब जब भारतीय हथियारों को देखते हैं तो उनकी तरफ आकर्षित होते हैं, फिर उसका ऑफर दूसरे देशों को देते हैं। ये देखकर काफी अच्छा लगता है कि अब भारत की बड़ी-बड़ी कंपनियां इस तरह की एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट कर रही है और भारत के द्वारा बनाए गए हथियारों को दुनिया भर के देशों के सामने प्रदर्शित किया जा रहा है। बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। दोनों ही खबरों के ऊपर अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। फिर मिलेंगे ऐसी एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।